Welcome you all friends, आज हम Longterminvestment के बारे में बात करेंगे और Longterminvestment मैंने Vehicle sector से स्टॉक चूज किया है जिसका नाम Tata Motors Limited है। अब हम इस स्टॉक के परफॉर्मेंस के बारे में बात करेंगे। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, इस स्टॉक ने एक दिन में ढाई परसेंट का रिटर्न दिया है, एक वीक में चार परसेंट का रिटर्न दिया है और एक साल में सौ परसेंट का रिटर्न दिया है, दो साल में एक सौ पैंसठ परसेंट का रिटर्न दिया है। अब हम इस स्टॉक के प्राइस के बारे में बात करेंगे। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, तीन जून उन्नीस सौ छियानवे को पाँच सौ रुपए के आसपास था, वहां से फिर इसमें बहुत ही ज्यादा गिरावट देखने को मिला। फिर उसके बाद इसका प्राइस एक जनवरी दो हज़ार नौ को ऑलमोस्ट बत्तीस या तीस रुपए के आसपास था। उसके बाद इसमें फिर दोबारा बाउंस बैक देखने को मिला। फिर इसका प्राइस एक दिसंबर दो हज़ार चौदह को पाँच सौ सत्तासी रुपए था और फिर इसमें दोबारा गिरावट देखने को मिला। फिर इसका प्राइस तीन फरवरी दो हज़ार बीस को सत्तर से साठ रुपए के आसपास था और इसने पिछले दो साल में पैसों को ऑलमोस्ट दस गुने में तब्दील कर दिया है, क्योंकि इसका प्राइस साठ रुपए था और फिलहाल इसका प्राइस पाँच सौ तेईस रुपए है। अगर ये स्टॉक पाँच सौ के ऊपर निकलता है बजट आने से पहले तो इसमें बहुत तेजी से रैली हो सकती है, क्योंकि अपने पच्चीस या तीस साल के लाइफ टाइम हाई को तोड़ने वाला है और वहां से इसमें बहुत ही तेजी से मोमेंटम गेन होगा। हमारा इस स्टॉक में टोटल Investment पचास शेयर का होगा, जिसका करंट प्राइस पाँच सौ दस रुपए के आसपास है और टोटल Investment पच्चीस हजार पांच सौ रुपए निकल कर आएगा। हम इसे पच्चीस साल के लिए इन्वेस्ट करेंगे, जिसका C A G R zero point three zero लेंगे और ये सी ए जी आर मैंने पिछले दो साल के डाटा से कैलकुलेट किया है और इसका फ्यूचर वैल्यू एक करोड़ उनासी लाख तिरानवे हजार आठ सौ पैंतालीस रुपए निकल कर आएगा। अगर आप बीस साल के लिए Investment करना चाहते हो तो उसका फ्यूचर वैल्यू अड़तालीस लाख छियालीस हजार दो सौ पैंसठ रुपए निकल कर आएगा। अगर आप पंद्रह साल के लिए Investment करना चाहते हो तो उसका फ्यूचर वैल्यू तेरह लाख पांच हजार दो सौ चालीस रुपए निकल कर आएगा। अगर आप दस साल के लिए Investment करना चाहते हो तो उसका फ्यूचर वैल्यू तीन लाख इक्यावन हजार पांच सौ उनतालीस रुपए निकल कर आएगा। और ये डिसाइड आपको करना है कि आप कितने साल के लिए Investment करना चाहते हो। अब हम इस स्टॉक के शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में बात करेंगे। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, छियालीस परसेंट की हिस्सेदारी प्रमोटर के पास है, एफ आई एस के पास थर्टीन पॉइंट थ्री फाइव परसेंट की हिस्सेदारी है, नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर के पास छब्बीस परसेंट की हिस्सेदारी है, जिसमें से H D F C trust company ने वन पॉइंट फोर सिक्स परसेंट की हिस्सेदारी खरीद रखी है, S B I E T F Nifty fifty ने वन पॉइंट थ्री सिक्स परसेंट की हिस्सेदारी खरीद रखी है और इंडिया की सबसे बड़ी insurance company life insurance corporation of India ने भी फोर पॉइंट जीरो फाइव परसेंट की हिस्सेदारी खरीद रखी है। और इस स्टॉक का शेयर होल्डिंग पैटर्न भी बहुत ही बढ़िया है, क्योंकि इस स्टॉक में बहुत ही बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर शामिल है। अब मैं आपको टिकर टेप की वेबसाइट के जरिए इस स्टॉक में एनालिस्ट की रेटिंग को दिखाना चाहता हूं। जैसा कि आप यहां पे देख सकते हैं, इकतीस एनालिस्ट में से इकहत्तर परसेंट एनालिस्ट की राय है कि हमें इसे बाइंग करनी चाहिए और ये स्टॉक बजट आने के बाद बहुत तेजी से मोमेंटम गेन करेगा और आप इस स्टॉक में long term point of view से बाइंग की अपॉर्चुनिटी बना सकते हैं। Thank you so much, thanks for watching our video.